आज दुनिया भर में मजदूर दिवस मनाया जा रहा है एक मई को दुनिया मेहनत कश्टपके की मेहनत को सलाम करती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि भारत में मजदूरों की भलाई का श्रे किस को जाता है? वो कौन है जिसने मजदूरों के काम के घंटे से लेकर इंशूरंस तक की लड़ाई लड़ी जवाब है डुक्टर बियार अरंबेट कर आईए आपको बताते हैं बाबा सहब ने मजदूर वर्ग के लिए क्या कुछ किया आज भारत में काम के आठ घंटे हैं तो इसका श्रे बाबा सहब को ही जाता है 27 नवंबर 1942 को ही साथवे लेबर कॉन्फरेंस में बाबा सहब ने काम के घंटे 14 से घटा कर आठ कर दिये उससे पहले भारत में मजदूरों को 14 से 15 घंटे काम करना पड़ता था ये बिल पेश करते हुए बाबा सहब ने काहा था काम के घंटे घटाने का मतलब है रोजगार का बढ़ना लेकिन काम का समय 12 से 8 घंटे किये जाते समय वेतन कम नहीं किया जाना चाहिए मजदूरों को दुरघटना भीमा दिया प्रोविडेंट फंड, TADA और मेडिकल लिग जैसे बेनिफिट्स भी दिलाए बाबा सहब ने मजदूरों की भलाई के लिए खुद 10 बिल राफ्ट किये उन्होंने आज की नेता इसी कमरों में बैट कर नीदिया बनाते हैं लेकिन बाबा सहब खुद ग्राउंड सीरो पर पहुंचते थे बाबा सहब ने कुद धनबाद कोल माईन्स और रानी गंज कोल फिल का दोरा किया और ख़दानों में काम करने वाले मजदूरों की हालत पर विस्तरत रिपोर्ट भी बनाई 9 अपरिल 1946 को बाबा सहब मीका माईन्स लेबर वेलफेर फंड बिल लेकर आए यह काम से अनुप्रस्थित या काम से शब्द को हटाने के लिए है जो मात्रतव लाब अधिनियम की धारा पात से अर्स प्रस्ता का कारण बनता है और इसकन को इस आश्य को पढ़ने के लिए सला दी जाती है कि चार सता से पहले हर दिन महिलाओं को प्रसव से पहले मात्रतव लाब का हक हो साथी मर्दों के समान महिलाओं को भी समान वेतन दिलाने के लिए भी बाबा साहब ने संगर्श किया था असेंबली में बोलते हुए बाबा साहब ने कहा था हमें इसका भी ख्याल रखना चाहिए कि महिलाओं को भी पुरुषों के समान वेतन मिले मुझे लगता है कि ये पहली बार है जब किसी इंडस्ट्री में समान काम के लिए समान वेतन देने का सिधान्त लागू किया गया है हमें इसका भी ध्यान रखना होगा कि महिलाओं उस गल्यारे में काम ना करें जो साड़े पांच फीट से छोटा हो इससे पहले जोकिन बरी जब्भों पर भी महिलाओं से काम कराया जाता था खदान मातरतव लाब कानून, महिला कल्यान पोश, महिला एवंबाल शर्मिक शंगरक्षन कानून, महिला मजदूरों के लिए मातरतव लाब कानून के साथ-साथ उन्होंने भूमिगत कोईला खदानों में महिला मजदूरों से काम नय कराने के कानून की बहाली भी करवाई बाबा सहब लेबर यूनियन को भी बेहद है मानते थे ट्रेड यूनियन एट भले 1926 में बन गया था लेकिन माली को दोहरा शर्लिक संगठनों को मानता देने को आनिवारिय बनाने का कानूनी संशोधन 1943 में हुआ 13 नवंबर 1943 को बाबा सहाब इंडियन ट्रेड यूनियन एमेंडमेंट बिल लेकर आए थे ताकि फेक्टरे मालिक ट्रेड यूनियन को मानता दें इसी समय काम करते समय दुरगटना घाबीमा जिसे बाद में एहसाई का रूप मिला कानून बना इसी समय बने कोईला और मीका करमचारियों के प्रोविडेंट फंड और सारे मजदूरों के प्रोविडेंट फंड भी अस्तितुर में आए बाबा साथ में 15 अगस्त 1934 को इंडिपेंडेंट लेबर पारिटी की स्थापना की थी उसके टिकट पर वे निर्वाचित हुए और 7 नवंबर 1937 को एक लाग से ज़ादा मजदूरों की हरताल का नेत्र भी डॉक्टर अमबेट करने किया था इस हरताल के बाद सबा को संभोधित करते हुए उन्होंने मजदूरों का हवान किया कि मजदूर मौदूदा लेजिसलेटिव काउंसिल में अपने प्रतीदियों को चुन कर सकता अपने हाथों में ले ले साथ नवंबर की हरताल से पहले 6 नवंबर 1937 को लेबर पार्टी द्वारा बुलाई गई इस मीटिंग में बड़ी संख्या में मजदूरों ने हिस्सा लिया अमबेटकर स्वेम खुली कार से शर्मिक शित्रों का भ्रमन कर हरताल सफल बनाने की अपील कर रहे थे ये हरताल डुक्टर अमबेटकर ने मजदूरों के हरताल करने के मौलिक अधिकार की रक्षा के लिए बुलाई थी दरसल सितंबर 1947 में बंबे विधान मंडल में कॉंग्रेस वार्टी की सरकार ने और द्योगिक विवाद विधेग प्रस्तुत किया था इस विधेग के तहट कॉंग्रेसी सरकार ने हरताल को अपराधिक कारवाई की श्रेणी में डालने का प्रस्ताव किया था डुक्टर अमबेटकर ने विधान मंडल में इस विधेग का विरोध करते हुए कहा हरताल करना सिविल अपराध है फोसदारी गुना नहीं किसी भी आदमी से उसकी इच्छा के विरोध काम लेना किसी भी देस्ट्री से उसे दास्ट बनाने से कम नहीं माना जा सकता शर्मिक को हरताल के लिए दंड देना उसे गुलाम बनाने जैसा है हरताल एक मोलेक सवतंतरता है जिस पर में किसी भी सूरत में अंकुष नहीं लगने दूँगा ये दिस सवतंतरता कॉंग्रेस से निताव का अदिकार है तो हरताल भी शर्मिको कपावित्र अदिकार है डॉक्टर अम्बेटकर के विरोध के बावजूद कॉंग्रेस ने भहुमत का फाइदा उठा कर इस बिल को पास करा लिया था डॉक्टर अम्बेटकर ने इसे काले विधेक की नाम से पुकारा इसे विधेक के विरोध में डुक्टर अम्बेटकर की अगवाई में लेबर पार्टी ने 7 मुमंबर 1937 की हड़ताल गुलाई थी 17 सितंबर 1937 को उन्होंने महारों को गुलाम बनाये रखने के लिए चली आ रही वतन प्रिथा खत्म करने के लिए एक विधेक बेश किया था वतन प्रिथा के तहट थोड़ी से जमीन के बदले महारों को पूरे गाउं के लिए श्रम करना पड़ता था और अन्हे सेवा देनी पड़ती थी एक तरह से वो पूरे गाउं के बंधुआ मजदूर होते थे इस विधेक में यह भी प्रावधान था कि महारों को उस जमीन से बेदखल ना किया जाए जो गाउं की सेवा के बदले में बुगतान के दोर पर उने मिले हुई थी मजदूरों और किसानों के संगर्ष के अगवाई करते हुए डुक्टर अम्बेटकर ने सोशलिस्टों और कम्मिस्टों का भी सायोग लिया लेकिन ये सायोग ज्यादा दिन नहीं चल पाया क्योंकि कम्मिस्ट और सोशलिस्ट पुँझी वाद को दुश्मन मानते थे लेकिन वे ब्रह्मन वाद के खिलाफ संगर्ष करने को बिल्कुल ही तयार नहीं थे जबकि डुक्टर अम्मेटकर ब्रह्मन वाद और पुँझी वाद दोनों को भारत के मैनत कशों का दुश्मन मानते थे 12-23 फरवरी उनी 38 को मनमाड में अस्प्रश से रेलवे कामगार परिश्ट की सभा की अध्यक्षता करते हुए डुक्टर अम्मेटकर ने कहा था भारते मजदूर वर्ग ब्रह्मन वाद और पुँझी वाद दोनों का शिकार है और इन दोनों विवस्ताओं पर एक ही सामाजिक समू का वर्चस्व है लेकिन कॉंग्रेस, सोशलिस्ट और वामपंथी तीनों अस्प्रश्य कामगारों के विश्चेश दुश्मन ब्रह्मन वाद से संगर्श करने को तयार नहीं है बाबा साहब में इस देश के मजदूरों के लिए इतना कुछ किया, लेकिन फिर भी उन्हें मजदूर निता के रोपी में मानिता नहीं मिल पाई साज़िश के तहट उन्हें सर्फ दलितों के निता तक सिमित कर दिया गया ना ही मज़दूरों पर उनके काम को पड़ में दिया गया और ना ही कभी उनके इस अमूल्य योगदान को दुनिया के सामने सही धंसे प्रस्तूत किया लेकिन सच ज्यादा समय तक छुप नहीं पाता बाबा सहब जैसे महानाय को आज पूरी दुनिया सलाम कर रही है ब्यूरो रिपोर्ट रशूद्र